इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Sugam ganit kaksha 9 के भारती भवन का जो बुक होता है उसका एक्सरसाइज टू के सी का दूसरे का बी नंबर सवाल। ठीक है, तो दूसरे का जो बी नंबर का सवाल है वो क्या कह रहा है भाई, जरा सा इसको देखने का प्रयास करेंगे आप। कहता है कि पी एक्स को जी एक्स से भाग दें, जहां पी एक्स का वैल्यू यहाँ दे रखा है, उसके बाद जी एक्स का भी वैल्यू यहाँ पे दे रखा है। आप थोड़ा सा ध्यान दें, हाँ ब्लर हो गया था बीच में तो ठीक है। चलिए हम इसी सवाल को हल करते हैं और हाँ, देखते हैं कि किस प्रकार से इसको हल किया जाएगा। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि यहाँ पे जी एक्स का मान ले लिया है। जी एक्स के वैल्यू को क्या रखा गया था, तो x plus three x square minus का वन। ठीक है, उसके बाद अगला क्या था आपका भाई, तो अगला था आपका जो देखिए जी एक्स का भी वैल्यू यहाँ पे दे दिया था, क्या था वन प्लस एक्स। आपको बोला क्या गया कि भाई पी एक्स को भागा देना है जिस जी एक्स के साथ, तो देते हैं। पी एक्स आपका क्या है भाई, तो पी एक्स आपका है one plus x, G x sorry Q x क्या है भाई आपका, P x x plus three x square minus का वन। ठीक है, इसी को तो भाग देना है, कैसे दे देंगे आप, तो भाई देखो एक चीज़ जान लो, आप इसको अरेंज भी कर सकते हैं, ना भी अरेंज करें तो चलेगा, लेकिन हमने अरेंज कर दिया। देखिए इसको हम इस रूप में अरेंज कर दिए हैं, ठीक है, और इसको हम इस रूप में अरेंज कर दिए हैं। घातों के घटते क्रम में अरेंज करना होता है हमें, और सबसे पहले इसमें चढ़ को रखा जाता है और लास्ट में अचढ़ को रखा जाता है। आगे बढ़े, कहा गया कि जब सजाया हुआ न रहे, ठीक है, जब सजाया हुआ न रहे तो उस स्थिति में भी घटते क्रम पर ही ध्यान देना है, यानी सबसे पहले सबसे बड़ा फिर उससे छोटा, यानी कि सबसे लास्ट में अचल वैल्यू को हमको पुट करना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब भाग देना हम शुरू करते हैं। मेरा जो है x प्लस वन हो जाएगा भाजक के रूप में, भाज्य के रूप में है three x square plus x minus का वन, ये वाला। ठीक है, अब भाग देना शुरू करते हैं। मैंने आपसे जो डिस्कस किया है वो मैंने कहा है आपको कि भाई कम से कम हर बार एक तो कटेगा, ठीक है, चाहे कोई कटे या ना कटे, हमको कम से कम हर बार एक को काटना है। चलिए देखते हैं। इधर है मेरा चढ़ वैल्यू x, इधर है मेरा थ्री एक्स स्क्वायर। मैंने इसको यहाँ पे ले लिया है समझने के लिए। तो x इधर हो गया, थ्री एक्स स्क्वायर को तोड़ेंगे तो three into x into x हो जाता है, तो x से x तो कट गया, बचा मेरे पास थ्री एक्स।
क्या बचा? थ्री एक्स, यानी कि थ्री एक्स से ही हमको इसको गुना करना है। तो थ्री एक्स से एक्स प्लस वन को अगर हम गुना करेंगे तो थ्री एक्स में एक्स करेंगे थ्री एक्स स्क्वायर, चिन्ह प्लस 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 हो जाएगा, प्लस का चिन्ह शुरू में नहीं लगाया जाता है। थ्री एक्स में वन से गुना करेंगे थ्री एक्स, ये भी प्लस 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 हो जाएगा, यानी कि three x square plus three x. गुना कितने से किया है हमने भाई? तो थ्री एक्स से हमने गुना किया है, तो थ्री एक्स हमने यहाँ लिख दिया। आया कितना है भाई? तो three x square plus three x, three x square plus three x. X के सामने एक्स के वैल्यू को पुट करेंगे, एक्स स्क्वायर के सामने एक्स स्क्वायर के वैल्यू को पुट करेंगे। घटाना होता है भागफल में, भागा में घटाना होता है, तो ये प्लस है इसका माइनस हो जाएगा, ये प्लस है इसका माइनस होगा, क्योंकि घटाने के दौरान ऐसा ही होता है, नीचे वाले का चिन्ह बदल जाता है। तो चलिए ठीक है, हमने एक को काट लिया, उसके बाद इसका देखेंगे, चूँकि ये plus minus same to same अगर रहे तो सेम टू सेम अगर उसका पद रहे यानी कि व्यंजक रहे, और अगर चिन्ह बदल जाए आपस में तो वो कट जाते हैं, क्योंकि प्लस माइनस माइनस होता है और बड़े में से छोटे, तो यहाँ तो भाई सेम टू सेम है तो दोनों कट ही जाएगा। तो अब ये देखें, इसमें जो नीचे वाले का चिन्ह बदलते हैं तो ये जो वैल्यू है ना, इसका वैल्यू खत्म हो जाता है, ये माइनस का वैल्यू रह जाता है आपके पास। तो प्लस माइनस माइनस, बड़े वाले में से छोटे वाले को घटाएंगे तो थ्री एक्स में से एक्स गया टू एक्स, चिन्ह बड़े वाले का होता है तो अब इसका चिन्ह ये हो जाएगा माइनस, तो माइनस का टू एक्स, ऊपर से माइनस का वन हम उतार लेंगे। ठीक है, आगे देखेंगे, अब आगे बढ़े तो x plus one से ही हमको इसको भागा देना है, कितने बार गुना करें कि मेरा ये आ जाए, तो इधर चढ़ पकड़ेंगे x, इधर चढ़ पकड़ेंगे माइनस का टू एक्स, जैसा कि हमने यहाँ ले रखा है x minus का टू एक्स, एक्स को हमने x रहने दिया, माइनस के टू एक्स को हमने तोड़ दिया, minus two into x, x x cut गया, कितने से हमको मल्टीप्लाई करना है भाई, तो बचा हुआ जो है उसी से मल्टीप्लाई करना होता है, तो माइनस टू से हम मल्टीप्लाई करेंगे किसको, x प्लस वन को, तो minus two into x plus one, minus plus पहले एक बार इसको इससे करेंगे तो x और टू माइनस के टू, तो ये प्लस है ये माइनस है, प्लस माइनस माइनस का चिन्ह लग जाएगा, x में टू से करेंगे टू एक्स हो जाएगा, आगे बढ़े तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, एक में दो से करेंगे दो हो जाएगा, यानी कि अगर जब हम माइनस के दो से गुना करें तो मेरे पास आ जाता है माइनस का टू एक्स माइनस टू, तो यहाँ पे हमने लिख लिया माइनस का टू एक्स माइनस का टू, ये है प्लस, नीचे वाले का सॉरी नीचे वाले का चिन्ह बदल जाएगा चूंकि हमको घटाना होता है, घटाने का चिन्ह कुछ नहीं होता है लेकिन केवल पहचान होता है कि नीचे वाले का चिन्ह हमने बदल दिया। तो ये माइनस का टू एक्स, ये प्लस का टू एक्स, ये कट जाएगा, ये माइनस है और ये प्लस है, माइनस प्लस माइनस वन हो जाता है, ठीक है, बड़े वाला का चिन्ह यानी कि प्लस हो जाता है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल गया कि भाई पी एक्स के रूप में क्या है, क्यू एक्स के रूप में क्या है, जी एक्स के रूप में क्या है, आर एक्स के रूप में क्या है, क्या आप समझ पा रहे हैं? इसको आप पी एक्स कहते हैं, इसको आप क्यू एक्स कहते हैं, इसको आप जी एक्स कहते हैं, और इसको जो नीचे बच गया शेष को, इसको आप आर एक्स कहते हैं, ठीक है ना। तो पी एक्स के रूप में आपका क्या था, था आपके पास थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स माइनस का वन। क्यू एक्स के रूप में आपका क्या था, x plus one. G x के रूप में क्या था, थ्री एक्स माइनस के टू। आर एक्स के रूप में क्या था, आ गया आपका वन। लेकिन अब ये तो हम लोगों को किताब में आपके बुक में दिया हुआ है, लेकिन इस सवाल में बदल करके दे दिया था, तो आप इसी के आधार पर न मार दें जवाब, ठीक है ना। चूँकि आपको यहाँ पे जो ये है, ये वाले पार्ट को कहा गया है कि ये जी एक्स है, चूँकि हम जानते हैं कि जी एक्स इसको कहते हैं, लेकिन जी एक्स इसको दिए हुए तो आप अपने बुक के अनुसार, सवाल के अनुसार चलेंगे, ना कि इसके अनुसार। ऐसे नॉर्मली यही होता है, ठीक है। चूँकि हम भाज्य को पी एक्स के नाम से जानते हैं, भाजक को क्यू एक्स के नाम से जानते हैं, भागफल को जी एक्स के नाम से जानते हैं और शेष को आर एक्स के नाम से जानते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा ना देके आपको इस प्रकार से दे दिया रहेगा, तो आप ध्यान देंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो के बारे में अपना सवाल या सुझाव जो भी हो हमें कमेंट में लिखना ना भूलें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, इस जो कि होगा इसी प्रकार का। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, सब करते रहिए और पढ़ते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।